तिन गटकरी जी से जब मीडिया ने ये प्रसंद किया कि आप ने जो ये टाक्स लगाए हैं क्या आपकी केंग सर्कार की सहमती से लगाएगे तो उन्हों को जवाब ये था कि हमने इस देस के अंदर जो दुर्घटना है होती हो उसको रोखने के लिए ये सब कुछ लगाया ह तो ये क्या गणित है इसका मतब अगर जुर्माना आप जाधे बढ़ा रहे हैं इससे एक्सिडेंट रुख जाएंगे ये लिंक कहां पर है कैसी ये लिंक साबित करते हैं नितिन गड़गरी जो परिवहान मंत्री है इसका लिंक कैसे साबित करते हैं ये बहुत ही जुर्माने के बढ़ाने से एक्सिडेंट कम हो जाएंगे ये कहीं दूर दूर तक भी साबित आप नहीं कर सकते हैं नहीं इसका कोई लिंक है जो एक्सिडेंट में डैथ होती हैं उसके मुख्य कारण है कि आपकी सड़कें टूटी हुई हैं आपकी सड़क पर इंडिकेश जो मेजरमेंट से वो आपके हाँ पर नहीं है जैसे मैं आपको बताता हूं हाइवे हैं हाइवे जो बने हुए हैं हाइवे का तरीका यह है कि जब आप एक्स्प्रेस वे बना रहे हैं हाइवे बना रहे हैं तो वहाँ पर अगर रास्ते में कोई गाउं पढ़ते हैं या आ आपने रोट्स निकाल दिये हैं बिल्कुल गाओं के बीच में कोई सेप्टी मैजरमेंट्स नहीं हैं वहां एक्सिडेंट्स होते हैं आपके इसके अलाबा आप जो इस अरी कि सारी जो आप मतब एक्सिडेंट्स कम होंगे यह जो बात कह रहे हैं पहले आप जो बाकी और करते हैं आप इसे ठीक नहीं करना चाहेंगे तो यह जो सारी चीज़ें हैं यह बिलकुल गलत है और एक मंत्री को ऐसा नहीं कहना चाहिए उनका बयान बिलकुल गलत है अगला सवाल यह कि कहीं नहीं देखा जाये तो जो गरीब तुपका है जो ठीज़ा चलने के रावब और शीज़ान लोगों एक आभी तक किसी नेगशरीय का कोई चलाद वाला गवी सब्सक्राइब कर लिए और और अगर देखा जासनियम है, यहां जब भी दबाया जाता है, वो गरीबों को, मजदूरों को, और जो ताकतवर लोग हैं, उनको छोड़के जो बाकी और लोग हैं, दुखी हैं, सोशित हैं, पीडित हैं, कमजोर हैं, मध्धम तबके के लोग हैं, उनहीं को दबाया जाता है, इसके अलाबा वो two wheeler जो चला रहा है वो करीब आदमी ही है वो निम्न मद्यम दर्जे का ही व्यक्ति है और यह जिनके पास छोटी मोटी का रहे हैं वो लोग जो हैं वो निम्न मद्यम दर्जे के ही लोग हैं तो ultimately मार जो है वो गरीब पर ही पढ़नी है एक ट्रेक्टर का भी उधाना आपने देखा होगा कि ट्रेक्टर का भी उधाना आया तो कौन है वो किसान हैं मजदूर हैं ultimately जो भी कुछ मार पढ़नी है वो गरीब पर ही पढ़नी है और मैं ये पूरे विश्वात के साथ कह सकता हूँ कि ये सरकार हर तरह से गरीबों को दबाने और कुछलने के लिए जो एक्ट है आपका ये पुलिस के हाथ में लूट का एक हत्यार दे दिया गया है और इस लूट के माद्दम से पुलिस माल आ माल होने जा रही है सरकार ये सोचे कि कोई भी Candis देश में जो गाड़ी लेता है वहां लेता है चया एमोडर साइकल हो चया कार हो चया ट्रक हो या कुछ भी चेज हो जिस समय वो शोरूम से गाड़ी निकालता है उस समय वो रोड टेक्स भरता है जो हजारों से लेके लाखों में बैटता है इतना बड़े संख्या में वो टेक्स देता है उसके बाद में अगर वो जहां पर रह रहा है वहां से अलग कहीं भी जाता है तो हालत यह है कि जिस तरफ चले जाएए मैं आपको बताता हूँ जो मेरा अपना एक्सपिरिंस रहा है कि मैं दिल्ली में रहता हूँ और दिल्ली से मैं अगर कहीं भी 300 किलोमीटर के दायरे में कहीं चला जाता हूँ तो तकरीवन 800 रुपए के आसपास मुझे टोल टेक्स देना पड़ता है एक ही दिन में अगर मैं आता जाता हूँ तो मैं रोड टेक्स भी दे रहा हूँ जो टेल मैं भरवा रहा हूं गाड़ी में उसमें जितने का तेल है उसमें आधे से जादे जो पैसा है वो भी टेक्स के रूप में जाता है सरकार को, कें सरकार को, राज्य सरकार को और इसके बाद इतना हैवी जुर्माना, एक छोटे से, मतब एक नियम के उल्लंगन के लिए इतना हैवी जुर्माना और आप इसे जाइज बता रहे हैं, ये किसी हालत में जाइज नहीं है मैंने पहले भी कहा तो फिर इस बात को दोराता हूँ कि इसको लगाने से पहले जो आपके रोडों में गड़े हैं आप उन गड़ों को ठीक कीजिए जो आपकी रोडें टूटी पड़ी हैं उन रोडों को ठीक कीजिए आप क्योंकि इस देश में तकरीबन तीन हजार से होता है तो आपको इसे ठीक नहीं करना चाहिए सरकार को इसे ठीक करना चाहिए इसके लाबा आपके जो सिगनल्स है वो रेड राइट सिगनल्स जो है वो कहीं काम नहीं करते दिली जैसे शेरों को भी कहें वहां भी काम नहीं करते हैं रोड्स आपकी सही नहीं है और आप इतना बड़ा जुर्माना लगा रहे हैं एक तरफ आप उन चीज़ों को ठीक करके लगांगे तब ठीक है कि पे चलते चलते क्या संदेश देरा जाएंगे ऐसे पीडित लोगों को जो इस अदिनियम से पीडित हैं नही सरकार और सरकार से मांग सीधी होनी चाहिए कि आप जो है जो रोड सेफ्टी के और तरीके हैं पहले उनको ठीक कीजिए उसके बाद में आप ये इस तरह के जो है कदम उठाईए और लोग इखटे होके एक होके मिलके आवाज उठाएंगे और तभी ये बात बनेगी अन्य आतार जो बढ़ता चला जा रहा है अन्याय आप देख रहे हैं पुलिस के माद्यम से ये लोगों का जीना हराम कर देगा तो लोगों को इखटा होके आवाज उठानी चाहिए